अच्छा बना हमारे लड़के महाँ पे वर्ल्ड कप जी जाते वो वहाँ पे पनोती हरवा दिया ये नाम हमारा दिया हुआ नहीं है हमने लाखो करोड रुपेज पे खर्चा नहीं किये ये नाम जनता ने मोधी जी को दिया है जनता ने नवाजा है राहुल गांधी मां भी मांगे Congress नेता राहुल गांधी के एक बयान पर बवाल हो गया है राहुल ने वर्लड़कॉप फाइनल में भार्ती क्रिकेट टीम की आरका जिक्र करते हुए यह बयान दिया हाँ क्या? पनोती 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 वो अच्छा बला अच्छा बला वहाँ पे अच्छा बला हमारे लड़के वहाँ पे वर्ल्ड कप जीच जाते वो वहाँ पे पनोती हरवा दिया कॉंग्रेस के यूटीव चैनल पर राहू के इस बयान वाले बाशन खो इस थम्लिल के साथ पॉब्लिश किया गया ऐसे में राहू के बयान पर बीजेपी पुरी तरहा भढ़क गई सुनिये बीजेपी नेता रबशंकर प्रसाथ ने इस मामले पर क्या कहा राहूल गांधी की एक टिपणी की मैं गंभीर भर्स्ता करता हूँ राहूल गांधी में ये शब्दों का प्रयोग भारत के प्रधान मंत्री के लिए किया है वो अशोबनी है अमर्यादित है और मिले पास और शब्त हैं इससे दिखां बड़े शब्त नहीं दो सकते हैं इड़ादाएं तो राहूल गांधी जा आपको क्या हो गया है आप हार की हदाशा में इतने परशान हैं कि अब भारत के प्रधान मंत्री पर गाली पढ़ रहे हैं हमारे प्रधान मंत्री किस प्रकार से जा करके खिरादियों के साथ स्थे करते हैं उनका मनुबल बढ़ाते हैं उनके लिए मदद करते हैं आज भारत की टीम एशियार्ट में अच्छा कर रही है और फिर राहूल गांदी अपने भाशन में हमारे पधानमंसी के बारे में उस शक्त की बात करें राहूल गांदी मापी मांगे वही कॉंग्रिस ने कहा कि आखिर इस मामले पर इतना आक्रोश क्यों है ये जब पनौती शब्द सुनकर कुछ लोग बड़े आक्रोशित हो गए हैं और बड़ी बड़ी बाते कर रहे हैं इनका आक्रोश कहा था जब राहूल गांदी जी के खिलाफ भाजपा की फेक न्यूस फैक्टरी एक दुषप्रचार कैमपेइन और मुहिम चलाती थी जब उनके भाशलों को कतर कतर के काट काट के इधर उधर लगा के उनके खिलाफ दुषप्रचार किया जाता था लाखों करोडों रुपे खर्चा करके उनको अजीबों गरीब नाम से नवाजा जाता था तब आपका अक्रोश कहा था आपका अक्रोश तब कहा था जब देश के प्रधान मंतरी मंच से विपक्ष की सबसे प्रबल आवास को सबसे प्रमुक नेता को मूर्खों का सरदार बुलाते हैं तब तो आप सुईट अपक सननाटा कर लेते हैं और अब आप उचल कूद करके अक्रोश जताएंगे चुप चाब बैठ जाइए और समझे कि ये नाम हमारा दियाओआ नहीं है हमने लाखो करोण रुपेस पे खर्चा नहीं किये ये नाम जनता ने मोदी जी को दिया है जनता ने नवाजा है तो अगर मीठा मीठा जो गप हैं तो करवा-करवा थूक नहीं हो सकता जनता की बाकी बातों को अगर आत्मसाद किया है तो इस शब्द को भी आत्मसाद कीजिए और सोचिए कि जनता क्यूं फेकने पर, जाल साजी पर, जुमलों पर, पनौती पर आपको याद कर रही कॉंग्रेस इस मामले में जनता को भी ले आई है उसका कहना है कि उसने पि-म मोदी को विवादित नाम नहीं दिया बनकि जनता ने दिया है खालांकि कॉंग्रेस की इस दलिल पर सवाल उठ रहा है कि क्या जनता की आवाज के नाम पर अपशब्दों या निचले स्तर की भार्षा को सियासत में स्विक्रिटी मिल जाएगी करते हैं और दलील देते हैं कि हमने ऐसा कर दिया तो बावाल क्यों हो गया और इसी तरह स्यासत में लगातार भाषा का इस्तर गिरने का सिल्जला आगे बढ़ता जा रहा है